अगली खबर का रुख करते हैं। शनिवार को एक कार्यक्रम में सीतामढ़ी पहुंचे ग्रामीण विकास विभाग के मंत्री श्रवण कुमार प्रदूषण कम करने को लेकर बड़े बड़े दावे करते नजर आए, लेकिन जब पत्रकारों ने पूछा कि आपकी गाड़ी का पॉल्यूशन 2 अक्टूबर 2021 को ही फेल हो गया है, इस सवाल पर वो सन्न रह गए। उन्होंने कहा कि ये सरकारी गाड़ी है, इसकी मुझे कोई जानकारी नहीं है, अगर ऐसा है तो मैं पता करता हूं। हालांकि बात कुछ भी हो, लेकिन लोगों के मन में ये सवाल जरूर है कि जब कानून के रक्षक मंत्री जी को इसका ध्यान नहीं है तो आम आदमी का अगर पॉल्यूशन फेल हो जाता है तो उन्हें दंडित किया जाता है। दरअसल शनिवार को सीतामढ़ी के 50वें स्थापना दिवस पर हवाई अड्डा मैदान में भारतोलन प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था। मुख्य अतिथि के तौर पर बिहार सरकार के ग्रामीण विकास विभाग के मंत्री श्रवण कुमार के साथ तिरहुत स्नातक क्षेत्र के एमएलसी देवेश चंद्र ठाकुर सरकार की उपलब्धियों को वो गिना रहे थे और पॉल्यूशन को लेकर बड़े-बड़े भाषण दे रहे थे। उन्होंने कहा कि बिहार को प्रदूषण मुक्त करने के लिए राज्य सरकार काफी जोर शोर से लगी हुई है। मंत्री ने पॉल्यूशन से बचाव के लिए जनजीवन, हरियाली समेत कई अन्य बातें कही, लेकिन मंत्री जी को खुद ही पता नहीं है कि उनकी गाड़ी का पॉल्यूशन 2 अक्टूबर 2021 से ही फेल हो गया था। वहीं राजद के पूर्व विधायक सुनील कुशवाहा ने कहा है कि ये सरकार सिर्फ जुमलेबाजी करती है, अगर किसी आम आदमी का पोल्यूशन फेल हो जाए तो गाड़ी जब्त कर ली जाती है। इतना ही नहीं, उन्हें जुर्माना भी किया जाता है। बता दें कि प्रदूषण को लेकर सरकार सख्त है। सरकार ने पोल्यूशन को लेकर नए नियम बनाए हैं, जिनके तहत अगर किसी की गाड़ी प्रदूषण मानकों पर खरी नहीं उतरती है तो उसकी आरसी और परमिट सस्पेंड किए जा सकते हैं। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने पोल्यूशन को लेकर नए नियम बनाए हैं, जिसमें कई वाहन चालकों को राहत दी गई है, वहीं कई जगह जो है वो सख्ती भी की गई है। आगे बढ़ते हैं। बिहार के राज्य स्वास्थ्य समिति के कोरोना पॉजिटिव डॉक्टर संक्रमण के दौरान ही Patna से Odisha पहुंच गए। डॉक्टर के Odisha तक की यात्रा के दौरान संपर्क में आए लोगों को कोरोना का खतरा है, लेकिन इन लोगों की ट्रेसिंग बड़ी चुनौती हो गई है। डॉक्टर के Patna से जाने के बाद भी राज्य स्वास्थ्य समिति की एक महिला डॉक्टर कोरोना पॉजिटिव हुई। अब Patna में दोनों के संपर्क में आने वालों की जांच पड़ताल कराई जा रही है। राज्य स्वास्थ्य समिति के डॉक्टर का सैंपल जांच के लिए भेजा गया है। डॉक्टर का कहना है कि 8 दिसंबर को वो Patna से Odisha के लिए निकल लिए, तब तक रिपोर्ट नहीं आई थी। वो Odisha पहुंच गए तो 9 दिसंबर को रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई। डॉक्टर का कहना है कि कोरोना संक्रमण की रिपोर्ट में पुष्टि हुई और वो रिपोर्ट आने से पहले ही Patna से Odisha निकल गए थे। डॉक्टर का कहना है कि पॉजिटिव रिपोर्ट की जानकारी होती तो वो Patna नहीं निकलते। डॉक्टर का कहना है कि अब वो अभी पूरी तरीके से आइसोलेट हैं और कोरोना नेगेटिव होने के बाद ही Patna आएंगे। यात्रा के दौरान कोरोना का संक्रमण के खतरा जो है वो रहता है और राज्य स्वास्थ्य समिति के डॉक्टर जब Patna से Odisha के लिए निकले तो उन्हें पता नहीं था कि वो कोरोना संक्रमित हैं। ऐसे में सुरक्षा को लेकर कहीं से भी चूक हुई होगी तो संपर्क में आए लोगों को संक्रमण का खतरा होगा। अब वो किस साधन से Odisha की यात्रा उन्होंने पूरी की और कौन कौन लोग उनके संपर्क में आए, ये पता लगाना बड़ी चुनौती बन गया है। इस तरह की लापरवाही के कारण ही कोरोना का खतरा बढ़ता है और ऐसे में सुरक्षा को लेकर यात्रा के दौरान काफी सावधानी की जरूरत है। सफर में एक भी संक्रमित संपर्क में आया तो कोरोना का संक्रमण फैल सकता है। ट्रेन और बस के साथ अन्य पब्लिक ट्रांसपोर्ट से यात्रा करने वालों को हमेशा सावधान रहना होगा और इससे संक्रमण का खतरा नहीं होगा। तो वहीं खबर बेगूसराय से है, जहां एक युवक ने शराब के नशे में पुलिस के साथ मारपीट की है। वहीं एक पुलिस वाले की वर्दी भी फाड़ दी। इस दौरान नशे में धुत युवक ने पुलिस अधिकारियों के साथ गाली गलौज भी की और हर किसी को देख लेने और डीएम से बात करने की धमकी दी। घटना नगर थाना क्षेत्र के पोखरिया मोहल्ला की है। शराबी युवक के इस हाई वोल्टेज ड्रामे का वीडियो अब तेजी से वायरल हो रहा है। घटना शुक्रवार देर शाम की है। नशे में पुलिस की वर्दी फाड़ने और मारपीट करने वाले युवक की पहचान दरभंगा जिले के सिसुओ गांव निवासी फेकन पासवान के पुत्र लक्ष्मण कुमार के रूप में हुई है। तो वो बेगूसराय के पोखरिया स्थित बाल गृह में केयरटेकर के रूप में कार्यरत है। दरअसल युवक की पत्नी ने शराब के नशे में हंगामा और मारपीट करने को लेकर उसे पुलिस के हवाले किया था। इसके बाद उसने जमकर हंगामा किया और गिरफ्तार युवक की पत्नी विक्की कुमारी उर्फ मधु मारिया ने बताया है कि बुधवार को लक्ष्मण को, लक्ष्मण कुमार को सैलरी मिली थी। इसके बाद वो सारे पैसे का शराब पीने लगा और जब ऐसा करने से मना किया गया तो मार, उसने मारपीट की और मासूम बच्चे के साथ घर छोड़कर जाने के लिए कहने लगा। मधु ने बताया कि शुक्रवार सुबह साढ़े छह बजे से ही पति शराब के नशे में धुत होकर मारपीट कर रहा था। घर के खर्च और बच्चे के दूध के रुपए भी छीन लिए। मोहल्ले में खुलेआम हंगामा करने लगा और इसके बाद मजबूर होकर नगर थाना पुलिस को इसकी सूचना देनी पड़ी। पुलिस जब उसे गिरफ्तार करने के लिए पहुंची तो लक्ष्मण ने पुलिस वालों के साथ मारपीट की और एक पुलिस वाले की वर्दी भी फाड़ दी। पुलिस किसी तरह उसे गिरफ्तार करके नगर थाने लेकर गई, लेकर गई और नगर थाने में शराबी ने तकरीबन दो घंटे तक हाई वोल्टेज ड्रामा किया। इसके बाद पुलिस वाले उसे थाने से उठाकर मेडिकल जांच के लिए ले गए और युवक ने वहां मेडिकल अस्पताल में भी आ, आ, घंटों तक हंगामा किया है और नशे में चूर वो बार बार डीएम से बात कर लेने की बात कहकर जांच करवाने से इनकार करता रहा। फिर किसी तरह उसका मेडिकल टेस्ट हुआ जिसमें शराब पीने की पुष्टि हुई है और घटना के संबंध में नगर थाना के दारोगा परमेश्वर यादव ने बताया है कि थाने में मधु मारिया ने कॉल कर सूचना दी थी कि उसका पति नशे में हंगामा कर रहा है और उसके साथ मारपीट कर रहा है। इसी सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची। लक्ष्मण यादव को थाने चलने को कहा गया और इसी बात पर उसने पुलिस वालों के साथ मारपीट कर डाली।